यहों पस्तित, सभी महानुभाव, देवी और सज्जनों, देश भर के अने कौमन सर्विस सेंटर से हजारों लोग विशेशकर गाउं के पंच सरपंच भी इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं, इसके अलावा हिमाचल प्रदेश के मनाली से वहाँ के मुख्यमंत्री स्री जैराम ठाकूर जी, वन मंत्री स्री गोविन सींजी ठाकूर, वहाँ के सांसर्थ स्रिमान रामस्वरूप शर्मा जी भी तक्निक के माध्यम से इस कारकम में हमारे साथ शामिल है, उनके साथ अटल जी के प्रिय गाउं, जो मनाली में, जिस गाउं में अटल जी जाकर कर रहा करते थे, अटल जी के प्रिय गाउं से भी, इस समारों में वहाँ लोग टेक्नोलोजी से जुड़े हुए हैं, मैं आप सभी का भी स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं, आज इस मन्द से मैं सबसे पहले, देश के लोगों को, दुनिया को, क्रिस्मस की बहुत बहुत बढ़ाई और शुब कामनाई देता हूं, मेरी क्रिस्मस, आज भारत के दो दो रत्नों, हम सभी के स्रध्धे, अटल जी और महामना, मदन मोहन मालविया जी का, जन्मदिवस भी है, मैं इन दोनों महापुरुषों को, आदर पुरवग नमन करता हूं, देश की तरफ से, इन महापुरुषों को सरध्धांजली अर्पित करता हूं, मुझे बताया गया है कि, प्रिणी में, जो मनाली के पास है, आज, अटल जी किस मृति में, सबने मिलकर के गाउवासियों ने, एक हवन की योजना की, कई अनेक कायरकम भी बनाए हैं, साथियों, आज देश के लिए, बहुत महत्वपूरुण एक बड़ी परियोजना का नाम, अटल जी को समर्पित किया गया है, हिमाचल प्रदेश के लद्दाख और जम्मु कश्मीर से जोडने वाली, मनाली को लेश से जोडने वाली, रोहतांग टनल अब अटल टनल के नाम से जानी जाएगी, हिमाचल के लोगों को, प्रिणी के लोगों को, ये सरकार की तरफ से, अटल जी के जन्म दिन पर, एक बहुत बड़ा महत्वपूर्ण उफ़हार है, ये सिरफ हिमाचल या ले लड़ा इतना सिमित नहीं है, एक प्रकार से, अटल जी के वीजन का, पूरे देश की सुरक्षा की दुरुष्टी से भी, एहम महत्वपूर्ण है, तुरिजम की दुरुष्टी से भी, इसकी एहमियत बहुत जादा है, ये अटल जी ही थे, जिनोंने इस तनल के महत्वपू को समझा, और उसके निर्मान का मार्ग बनाया था, अटल जी के नाम पर, इस तनल का नाम करन होना, हिमाचल के प्रती उनके लगाव, और अटल जी के प्रती, आप सभी के आदर और असिम प्यार का भी प्रतीक है, साथियों मेरे लिए ये भी खुशी की बात है, कि मैं उन दिनों में संगठन का काम करता था, हिमाचल में रहा करता था, और जब भी अटल जी का मनाली आना होता था, प्रधान मंत्री के रूप में भी, तो स्वाभाई गुरूप से एक संगठन की जिम्मेबारी होने का कार, मैं भी वहाँ रहता था, और ये जो सारा मन्थन चला था इस कारकम का, इस योजना का, तो मुझे भी बड़ी नदिक से, बड़ी बारी किसे, इन चीजों को सुनने का, समझने का मोका मिला था, तब कभी सोचा भी नहीं था, कि आज मुझे अटल जी के उस सपने को, अटल जी के नाम से जोडने का, आज सवभागे मिलेगा, करगिल के यूत्य के बाद, सुरक्षा की दुरुस्ति से, स्ट्राटेजिक दुरुस्ति से, ये बहुत महत्वपुन हो गया था, कि हमें नई विवस्ताएं विक्सित करनी होगी, और अब, सुरक्षा की दुरुस्ति से तो, अनेक अनेक प्रकार के इसके, महत्वपुन आयाम है, लेकिन साथ साथ, ले लदाक और करगिल, ये एक टनेल, वहां का भाग्य बदल देगी, इसा है मेरा पुरा विश्वास है, साथियों, पानी का विशय, अटल जी के लिए बहुत महत्वपूर्ट था, अनके रदय से बहुत करीब था, जब अटल जी प्रधान मंत्री थे, तो शांता कुमार जी, जो कभी हिमाचल के मुख मंत्री भी रहा करते थे, हमारे वरिष्ट नेता है, शांता कुमार जी, पानी को लेकर के बहुत बड़ी योजना को आकार दिया गया था, लेकिन बाद में, अटल जी की सरकार नहीं रही, और पानी की योजना ही बह गई, हमने पिछले सरकार के दर्मियान पर इस पर बल दिया, और अब इक मिशन मोड में इस काम को आगे बढ़ाने का तैक किया है, पानी को लेकर के अटल जी का जो वीजन था, वो वीजन, आज भी हमें प्रेना देता है, अटल जल, अटल जल योजना हो, या फिर जल जीवन मिशन से जुड़ी गाइडनाइन्स, ये 2024 तक, देश के हर घर तक, जल पहुँचाने के संकल्प को सिद्ध करने में, एक बड़ा कदब है, साथ योजन ये पानी ही है, जो घर, खेत और उद्ध्योग सब को प्रभावित करता है, और हमारे हाँ, पानी के स्रोतों की क्या स्थिती है, ये किसी से छुपी नहीं है, पानी का इसंकट, एक परिवार के रुप में, एक नागरी के रुप में, हम सब के लिए, चिंता का विशे तो है ही, एक देश के रुप में भी, ये विकास को, हमारे सपनों को साकार करने में, प्रभावित करता है, नुई इंडिया को हम, जल संकट की हर स्थिती से निपटने के लिए, हम सब को मिल करके, इस्थिती को मजबूत करना ही होगा, और इसके लिए, हम पांच स्तर पर, एक साथ काम कर रहे हैं, पहला, पानी से जुड़े जो डिपार्टमेंट है, हमने उनके साइलोस को तोड़ा है, दूसरा, बारत जैसे विविदता भरे देश में, हमने हर खेतर की जमिनी स्थित्य को देखते हुए, योजनाओं का स्वरूप ताय करना पर जोड़ दिया है, तीसरा, जो पानी उपलब्द होता है, उसके सही संचयन और वित्रण पर ध्यान दिया, चोथा, पानी की एक-एक बुंद का इस्तमाल हो, पानी की रिसाइक्लिंग हो, इसे योजनाओं में प्राफिक्ता दी, और पांचवा, सबसे महत्वपून, वो है जागरुप्ता और जन भागिदारी, साथियों चुनाओं से पहले, जब हमने पानी के लिए समर्पित, एक जल शक्ती मंत्राले की बात की थी, तो कुछ लोगों को लगा कि ये कैसा बाता है, लेकिन बहुत कम लोगों ने इस बात पर गौर किया, कि क्यों इसकी जरूरत थी, साथियों वर्सों से हमारे यहां, पानी से जुड़े विशे, चाहे रिसोर्सीज हो, कंजर्वेशन हो, मैनेजमेंट हो, तमाम अपरेशन और काम, अलग-अलग डपार्टमेंट में बटा हुआ था, यानि एक तरह से कहे तो, जिस साइलोज की मैं बात करता हूँ, अगर हम सिर्फ पानी विभाग कोई देखे तो पता चलता था, कि सरकार कितने साइलोज में बटी हुई है, इस वज़े से, कहीं राज्जवार केंद्र सरकार में, कहीं केंद्र सरकार के अलग-अलग मंत्रा लग में, कहीं अलग-अलग विभागवार मंत्रा लग के बीच, अक्सर विवाद होता रहता था, कुछ ने कुछ दिक्कत आती रहती थी, इसका नुक्सान ये हुआ, कि पानी जैसी मूल आवश्रक्ता के लिए, जो एक होलिस्टिक एप्रोच चाहिए, वो पहले की सरकारों के समय, अपना यी नहीं जा सकती है, जल सकती मंत्रा लग ने, इस कमपार्टमेंटलाइज एप्रोच से, पानी को बहार निकाला, और कॉम्प्रिहेंसिव एप्रोच को, हमने बल दिया, इसी मांसून में हमने देखा है, कि समाज की तरब से, जल संकती मंत्रा लग की तरब से, वाटर कंजर्वेशन के लिए, द्यापक प्रयास हुए है, साथियों जिस खेत्रिय भी विवित्ता की बात मैंने की, वो पानी से जुड़ी योजनाओं के लिए, बहुत मांतप उड़ा है, हमारी यहां तो कहा जाता है, कि हर कोश पर पानी बदल जाता है, पानी और वानी दोनों के लिए कहा गया है, अब जो देश, इतना विविद हो, इतना विस्तरत हो, वहाँ पानी जैसे विशे के लिए, हमें हर ख्षेत्र की आवश्रक्ताओं को देखते हुए, आगे बढ़ना होगा, इसी सोच ने, अटल जल योजना का आधार ताई किया है, यानि, एक तरब जल जीवन मिशन है, जो हर गर तक, जल पहुँचाने का काम करेगा, और दूसरी तरब, अटल जल योजना है, जो उन छेत्रों पर, विशेत ध्यान देगी, जहां ग्राउंड वोटर, बहुत नीचे गए हैं, और तेजी से नीचे जा रहे हैं, आज की पेड़ी, दो चीजे बड़ी आराम से देख सकती हैं, एक, तेख्नालोजी दी इस तिजे से बदल करती हैं, आब पता चलता है, कि पिछले महने तो टेकनालोजी में यह था, इस महने है आ गया, अगर बारी केसे देखो हैं, तो आपको यह पता चलेगा, कि पिछले साल तो पानी इतना नीचे था, इस साल और नीचे चला गया थोड़ा ध्यान दोगे तो पता चलेगा कि आपके आँखों के सामने पानी कितना नीचे चला जा रहा है मुझे बराबर याद है जब मैं पंजाब में काम करता था उस समय पंजाब में इस बात की चर्चा होती थी कि हाँ पानी इतना उपर है कि खेती में काम को नुक्षान होता है आज 20 साल हुए वहाँ पर से सिकायत ये हैं कि पानी इतना नीचे चला गया है कि खेती करना मुश्कील है यहने कैसे हालत तेजी से बिगड रहे अगर हम सब जागरत नहीं होंगे जिम्मेवारिया नहीं निभाएंगे तो हम खुदी अपने आपको कितने गहरे संकट में डाल देंगे सात्यों इस योजना से महराष्टर, हरियाना, करनाटर, राज़तान, यूपी, एमपी और गुजरात इन सात राज्जों के भूजल को उपर उठाने में बहुत मदल मिली कहने के तो सात राज्जे हैं लेकिन एक प्रगार से ये हिंदुस्तान का पचास पतिशत हिस्सा है बागी हिस्सा वो है जहां अधिक पानी की समस्या है बार-बार फ्लर आते हैं बार-बार पानी के कारण मुसिबत आती है और ये इलाके ऐसा है जो पानी के बिना तरस रहा है हिंदुस्तान ऐसे संकर से गिरा हुआ है और देश का प्रधान मंत्री और देश का जलशक्ति मंत्री दोनों ऐसे इलाके से आ रहे हैं, जहां पानी की किलत क्या होती हैं, जो ज़ब से जानते हैं, हम वो लोग हैं जिन्होंने उस मुसीबत को जेला है, आखों के सामने देखा है, और इसलिए इस फीड़ा को, इस दर्द को हम भली बाती समझ पाते हैं, और इसलिए मिशन मोड में काम करने का मिज़ाज भी बनता है साथ इन साथ राज्यों के 78 जिलों में 8300 से ज्यादा ग्राम पंचायतों में बूजल की स्थिती बहुत ही चिंता जनक है इसका क्या खामियाजा वहां के लोगों को उठाना पड़ता है वही सबाएं सारे गाउं वाले टेक्नलोजी से हमसे जुड़े हुए है वो इस बात को सुन रहे हैं वो समझ रहे हैं इसके महात्माई को समझ रहे हैं इन खेत्रों की, किसानों की, पसुपालों की, छोटे-छोटे उद्यमियों की, वहाँ की महिलाओं की दिक्कत है, किसी से छिप्पी हुई नहीं है, साथ यो लोगों को इन दिक्कतों से मुक्ति मिले, जलस्तर में सुधार हो, इसके लिए हमें जागरुकता अभियान चलाने ह होगे, Artificial Intelligence, Internet of Things, और जरूरी डेटा को हमें जोडना पड़ेगा, और सबसे प्रमुक बात, हमें जल सवरक्षन और जल समवर्धन पर बल देना होगा, ताकि पानी की एक-एक मुंद का उचित उप्योग हो, और यह आखिर होगा कैसे, इस ट्रीम का नेत्रूता करेगा कौन क्या आप सर करेंगे? सरकारी मराजम करेंगे? बिरोकेट करेंगे? जी नहीं. इसके लिए हमें उन लोगों तक जाना होगा, उन लोगों को जोडना होगा, जो पानी का इस्तमाल करते हैं, जो पानी के संकर से प्रभावीत है. इसके लिए हमें अपनी उन मातों बेहनों के पास जाना होगा जो घरों की असली मुखिया होती है घरों में पानी का उप्योग जरुद के अनुसारी हो जहां तक संभव हो रिसाइकल किये पानी से काम चलाए जाए यह अनुशासन घरों के पीतर भी लाना ही होगा कैसी चीजों का निर्मान करें कि जहां कम से कम पानी से अधिक से अधिक काम हो पाएं टॉयलेट की रतना कैसी हो टॉयलेट को फ्लस करना है तो कितना पानी लगेगा कम से कम पानी कैसा हो कुछ लोगों ने बनाया है कि बॉस बेजिन का जो पानी होता है वो टॉयलेट की तंकी में जाता है और फ्लस करना होता है तो वही पानी फिर से उप्योग में आता है कई प्रयोग हो रहे है स्टार्ट अप दुनिया के लोग इसमें आगे आ सकते हैं और पानी की बचा तो इस प्रकार थे पानी का उप्योग घरों में कैसे हो ऐसी विवस्त जैसे हमने LED पल्प का अभियान चलाए 11,000 मेगावोड बिजली बचाने में LED पल्प अभियान काम कर गया उसमें किसी घर माली को हिसाब किताब नहीं लगाना पड़ा अगर या चालू करू कि बंद करू एक ववस्ता से ही बड़ा बड़लाव आया अगर स्टार्ट अप दुनिया के लोग आगे आते हैं तो मुझे विस्वाफ हैं कि ऐसी ववस्ताइं विक्सित होगी जिसके कारण कम से कम पानी में गुजारा करने के आदत हो लेकिन घर उप्योग में आने वाला पानी इसकी मात्रा बहुत ज़्यादा नहीं होती है सबसे ज़्यादा पानी का उप्योग हमारी हाँ खेती में होता है अगर हम वहाँ फोकस करेंगे और इसके लिए हमें किसानों के पांस विशेश रुप से जाना ही होगा हमारी खेती भूजल से सिंचाई पर बहुत अधिक निर्भर है अगर लेकिन ये भी सच है कि हमारी सिंचाई के पुराने तोर तरीकों से बहुत सा पानी बरबाद हो जाता है हमारे किसान की एक साई की बनी हुई है किसान की बनी हुई है ऐसा नहीं हम लोगों की बनी हुई है बाल्टी भर पानी से नाना है तो लगता है नाहिर नहीं है जब तक ही फवारा नहीं चलता है जैसे हमारी साई की बनी हुई है वैसे ही किसान को भी पूरा खेत पानी से लबालब भरा हुआ नहीं दिखता है तब तक उसको चेहन नहीं होता है उसको लगता है कि बद अब लबालब पानी भर गया बद अब खेती ठीक है और पानी जमीन के लिए है कि पौधे के लिए इसका भेदी समझ नहीं है एक्चुली पानी पोधे को चाहिए लेकिन किसान पानी चमिन्द को देता है उसका दोस्ट नहीं है हमने उस तक सही बात पहुँचा ही नहीं उसी प्रकार जे फसल जब पता है भाई कि कुछ फसल ऐसी है जो पानी सबसे ज़्यादा लूटती है लूटती है मैं कहता हूँ अब उन फसल से कैसे बहार आए हम फसल में परिवर्तन कैसे करें मैं हर्याना सरकार का बदाई देता हूँ मनोलाल जी खटर ने वहां के किसानों को special incentive अभ्यान चलाया और कम पानी वाली फसलों की तरफ ले जाने के लिए बड़ा सफल प्रयोक किया है हर्याना को बचाने का एक बड़ा भ्यान है सारे देख में करना पड़ेगा उसके बिना हम स्थिती को बदल नहीं पाएंगे इसके अलावा गन्ना हो धान हो बहुत सी ऐसी फसले भी है जो बहुत जाजा पानी चाहती है इस प्रकार की फसले जहां होती है वहाँ कई बार ये पाया गया है कि इन जगों पर भूजल का स्तर तेजी से घड़ता जा रहा है इस स्थिती को बदलने के लिए हमें किसानों को वर्षा जलके संचयन के लिए वैकल पीक फसलों के लिए जागरुक करना होगा उन्हें इस अंदोलन का नेत्रुत व किसानों को देना होगा जादा से जादा माइक्रो इरिकेशन की तरफ बढ़ना होगा मुझे बराबर याज़ मैं गुजरात में था मैंने वहाँ जो सुगर फैक्टरीज थी उनको बड़ा दबाव डाला था कि आप के हाँ जो गन्ना के किसान ने उनको समझाईए कि वो स्प्रिंकलर से ड्रीप इरिकेशन से गन्ने की खेती करे गन्ना किसान ये मानने को तयार नहीं था कि स्प्रिंकलर और ड्रीप इरिकेशन से गन्ना पक सकता है हमानने को तयार लिए हमने कंपल्सरी किया उसी का गन्ना लिया जाएगा जो स्प्रिंकलर और ड्रीप इरिकेशन का उप्योग करेगा जब ये कंपल्सरी हो गया अभियान चलाया दबाव डला सुगर फैक्टेरी की तरफ स्वड़ा आर्थिक मदद की गुज़रा सरकार की दरफ से आर्थिक मदद की परणामी आया कि फसल जादा हुई सुगर कंटेंट भी बढ़ा इतना ही नहीं जो लोग गन्य को जानते हूं को मालूम है गन्य की जो दो गांट होती है अगर वो पास-पास होती है तो उसका सुगर कंटेंट कम होता है लेकिन अगर वो डिस्टन जादा होता है तो उनका सुगर कंटेंट बढ़ता है उनको ये सिरफ पानी की प्रद्धती बढ़ने से उनका सुगर कंटेंट बढ़ गया और कभी-कभी तो वो प्राइस लेने लग गए अब देश में धीरे-धीरे विश्वाक बढ़ने लगा है कि फ्लर्ड वोटर की ज़रूत नहीं है हम स्प्रिंकलर और ड्रिप इलिगेशन से भी गन्ना की खेती कर सकते हैं और अच्छी कमाई कर सकते हैं और इसलिए पर ड्रॉप मौर क्रॉप यह स्प्रिंकलर हमने खेत में हर किसान तक पहुंचाना पढ़ेगा और कभी-कभी किसान को उसकी भाशा में भी समझाना पढ़ेगा अब आप सोच लीजिए कि परिवार में मानो एक बहुती दुबला पतला बच्चा है शारीक विकास नहीं हो रहा हेल्दी नहीं हो रहा है बजन भी कम है और बड़ा कभी हस्ता भी नहीं है मुश्कराता नहीं है बड़ी मुश्किल से इधर से उधर देखता है ऐसा दुबला पतला है और माबाप को लगे गरे इसकी तब यह ठीक है नहीं है तो बालती बर दूड ले आए उसमें बड़ाम डाले केसर डाले बढ़िया बढ़िया चीज़े डाले और दिन में तीन बाप उस पानी से उसको नहला दे फरक आएगा क्या मजबूती आएगी क्या अगर उसके बजाए सिर्फ दोसो ग्राम दूड ले करके चमच से पिला दें तो फरक आएगा कि नहीं आएगा किसान को उसकी भाषा में समझाना होगा उसको तुरंट समझाएगा हाँ या यह गले उतरता है दो चमच दूड पिलाते पिलाते ठीक कर सकते हैं ये बाल्टी भर पानी दूड से नहलाने से नहीं होता है फ़र्ड इरिगेशन से नहीं होता है बुंद बुंद पानी से परिवरतन आता है ये बात उसको समझानी होगा साथ्यों जब हम घर के लिए कुछ खर्च करते हैं तो अपनी आय और बैंक बैलेंस भी देखते हैं अपना बजेट बनाते हैं ऐसे ही जहां पानी कम है या ज़्यादा है वहां गाव के लोगों को वाटर बजेट बनाना बहुत अनिवार यह है और उस आधार पर फसल उगाने के लिए हमें प्रोटसाइट करना होगा मैंने तो देखा हैं जिब गावं में अगर वाटर सिस्टेम शुरू हो जाती है और नल से पानी आना शुरू हो जाता है शेहरों में तो खास तो वो क्या करते हैं उनको पता होता है कि सुबह 6 बेजे पानी आता है तो बाल्टी नल के नीचे उल्टी रख देते हैं और नल चालू करके सो जाते हैं ताकि सुबह घंती का काम वो नल करता है 6 बेजे पानी आता है तो बाल्टी से आवा जाती है तो घर वाले जागे आते मैं आप लोगों की बात लिक कर रहा हूँ और फिर उच्छे के बाद मन करता नहीं करता है आदा गंडा तो पानी चलाई जाता है ऐसी कई कई चीजें हैं तो हम दिरे दिरे बदल सकते हैं वैसे ही गाउं में भी और मैं कहूंगा यहां जो गाउं के लोग आए हैं और क्यों गाउं के लोग आज टेक्नलोजी के माद्यम से हम से जुड़े हैं उनको भी मैं पताना चाहूंगा कि अटल जल योजना में सबसे बड़ी जिम्मेदारी हम सब नागरिकों की है हम सब किसानों की है हम सब मिल करके जितना अच्छा काम करेंगे उससे गाओं का तो भला होगा ही गराम पंचायतों का भी भला होगा अटल जल योजना में इसलिए ये भी प्रावधान किया गया है कि जो गराम पंचायते पानी के लिए बहतरीन काम करेंगी उन्हें और ज्यादा राश्य दी जाएगी इंसेंटिव दिया जाएगा ताकि वो और अच्छा काम कर सके मेरे सरपंज भाईयों और बेनों आपकी मेहनत, आपका परिश्णम, आपकी भागी दारी देश के हर घर तक जल पहुँचाने के लिए बहुत महत्पपून है मैं अटल जल योजना से जुड़े सभी आठ अजार तीन सो सरपंचों से कहना चाहता हूँ कि आपकी सभलता न सिर्व अटल जल योजना को काम्याब बनाएगी बलकि जल जीवन मिशन को भी मजबूती देगी और कैसे करता है ये आप अगर थोड़ा जानने का प्रयास करोगे तो भली भाति आप उसको उठा लोगे ये देश के प्रत्येग नागरी को भी जानना जरूरी है साथियों आजाती कि इतने वर्षों बात भी आज देश के तीन करोड घरों में ही मैं यहाँ किसी के आलोचना करने के लिए नहीं आया लेकिन सचा ही हमें पता होनी चाहिए तीन करोड घरों में ही नल से जल पहुंचता है सोचिए अठारा करोड ग्रामिन घरों में से सिर्फ तीन करोड घरों में सतर साल में जो काम हुआ है हमें उस से अनेक गुना काम आने वाले पांच साल में कर रहा है यानि पांच साल में पंद्रा करोड घरों तक पानी साप पानी पाइप से पानी पहुँचाना है आपने देखा होगा इन दिल्ली में पानी को लेकर के कितनी जागरुकता और कितनी नराजली आई है लोगों की चाहनों तरफ से आवाज उठ रही है कि हमें दिल्ली में देश की राध्दानी और गंदा पीने का पानी अशुद चिंता का विशे बना हुआ है और इसके लिए अगले पांच वर्षों में केंद्र और राज सरकारे मिल करके साड़े तीन लाग करोड रुपिय से ज़्यादा खर्च पानी के लिए खर्च करने जा रहे है हो सकता है कल कोई हेडलाइन बना देगा साड़े तीन लाग करोड पानी में साथियों पानी अपने आप में यह संकल्प हमारा बहुत बड़ा विराठ है लेकिन हमारे पास सफल होने के सिवाए देश वास्यों के पास कोई विकल्प नहीं है और मुझे भी स्वास है जिस प्रकार से स्वच्छता के अभियान में देश का हर वर्ग जूड गया मिडिया ने भी नेतरुत्व किया कर्परेट वर्ल ने भी नेतरुत्व किया गवर्मेंट मशिंडरी ने नेतरुत्व किया हर किसे ने इसको अपनी जिम्मेवारी माना पानी को भी हर किसी को अपनी जिम्मेवारी समझना होगा और पानी परमात्मा ने दिया हुआ प्रसाद है इसको बरबात करने का हमें कोई हक ने ऐसे में हमारी प्रतिवर्दता जमीन पर देश के गाउं गाउं में दिखनी बहुत आवशक है आज जो जल जिवन मिशन की गाइडलान जारी की गई है वो इसमें हम सब को मुझे क्या करना है गाउं में क्या करना है इसकी पूरी पूरी उसमें जिम्मेवारियत ताय है साथियों जल जिवन मिशन का यह भियान सिर्फ हर गर तक स्वच्च जल पहुचाने से नहीं जुड़ा हुआ है हमारी मा बहनों को घर से दूर जाकर पानी न लाना पड़े उनकी गरिमा का सम्मान हो उनकी जिन्द की आसान बने ये भी हम सब का दाईत्व है इस मिशन का लक्ष है आज भी जब किसी भुजुर्ग मा को पानी के लिए भटकते देखता हूँ जब किसी बहन को सिर्फ़ पर मटके रखकर मीलो पादल चलते देखता हूँ तो बच्पन के वो सारे दिन सामने याद आ जाते हैं कि अब इतने सारों के बाद भी हम जिन्ज की ऐसे जिए देख भर की करोडों ऐसी बहनों को पानी जुटाने की तकलिफ से भी मुक्ति दिलाने का समय हम सब की जिम्मेवारी के रूप में आ चुका है जैसे हमने हर घर में सौचाले पहुँचाए उसी तरह हर घर में जल्बी पहुँचाएंगे ये जिम्मेवारी एक प्राण के रूप में एक मिशन के रूप में देश वाचियों को लेनी होगी और हमें समने मिलकर के काम करना पड़ेगा और जब संकल्प ले लिया है तो इसे सद्द करना भी हमें नई शक्ती देता है नय उत्सा देता है सफलता और अधिक कुछ करने के लिए प्रेणा देती है साथ यो गाउं की भागीदारी और साजेदारी की इस योजना में मात्मा गांदी जी का जो ग्राम स्वराज की का भी इसके अंदर एक सुगंद है पानी से जोड़ी योजना है हर गाउं के स्थर पर वहां की स्थीती परिस्थी की अनुसार बने इस जल जीवन मिशन की गैडलाज बनाते समय ध्यान रखा गया है इतना ही नहीं ग्राम पंचायत या पंचायत इसके द्वारा बनाई गई पानी समीती ही अपने स्थर पर पानी से जोड़ी योजना बनाईगी उसे लागू करेगी उसकी देखने करेगी और इसलिए हमें पानी के लाइन की प्लानिंग से लेकर उसके प्रबंदक तक से गाउं को जोड़ने का काम हमें करना है हमें हमेशा याद रखना है कि गाउं के मेरे भाई बहनों के पास बुजुर्गों के पास पानी के सोतों को लेकर पानी के भणनारण से जूरी बातों का खजा पुनान जमने में क्या होता था हम कैसे करते हैं आप किसी भी गाओं में जाएए गाओं के हर वेक्ति को पानी के समध में वो क्या करते हैं तो उसकी पूरी जानकरी होगी एक living memory उनके पास होती है हमें गाओं के लोगों से मैं नहीं मानता हूँ इसे बड़ा कोई एक्सपर्ट के लिए या कोई कंसल्टन्सी की फ़र्म की ज़रूरत है गाउं के बुजूर की इसमें काफिये में गाइड कर सकते है और इसमें गाउं के लोगों के अनुभव का हमें पूरा इस्तिमाल करना है साथियों हमारी सरकार का प्रयाज जल जीमन मिशन में जादा से ज़र्दा गाउं के लोगों को उनको अधिकार देना वो ही अपने गाउं का भविश्च के लिए आगे बढ़े उन्हीं को आतमंदिर भर बनाना यही इस कारकम की विशेस्ता है इस मिशन के लिए हर गाउं में एक विशेस कमिटी बनाई जाएगी गाउं के स्थर पर ही एक्शन प्लान बनेगा और मैं इस खेतर में काफी सालों तक काम करके आया हूँ तो मिज़े मालूम है जब मैं गुजरात में थाया कच्छ में रेगिस्तान पानी की बड़ी किल्दत रहती है तो हमने महिलाओं के ही समीतिया बनाई पानी समीति महिलाओं की सब महिलाए जिम्मेवार और हमारा अनुखव यह आया कि उन महिला समीतियों ने हैंट पंक को कैसे रिपेर करना वो भी सिख लिया मोटर कब चलाना कैसे चलाना वो भी सिख लिया पानी का टैक्सेज जो थे वो भी महिलाओं बिल्कुल हंडेड परसंट कलेक्ट करती थी और इंटरनेशनल एजेंसिस ने उनको एवर्ड दिये थे महिलाओं ने इतनी संवेदन सिल्टा के साथ इस पूरे काम को आगे बढ़ाया था आज भी कर रही है और उसमें एक्सपरटाईज आ गई उनकी पानों के समझ में गहरी समझ आ गई है पानी के साथ जुड़ी हुई टेक्नोलोजी अप्ग्रेड टेक्नोलोजी इसको भी वो खोड़ती रहती है कुछ नए प्रयोक करती रहती है हम भी चाहेंगे के पूरे देश में किसान भी खुद नेतरुत्व करें माताए बहने भी नेतरुत्व करें और मेरा याग्रह होगा कि इस कमीटी में कम से कम हो सके तो शत्व प्रतिशत अगर नहीं संबव है तो कम से कम पचास प्रतिशत तो हमारी बहने हमारी माताएं होनी ही चाहिए इतना ही नहीं साब पानी आ रहा है या नहीं इसकी जाँच के लिए गाउं के ही निवाश्यों वहां के बहने बेटियों को ट्रेन किया जाएगा इसी तरह काउश्यों विकास जोजना के माध्यम से बड़े स्तर पर गाउं के युवाउं को फीटर, प्लंबर, इलेक्रिशन, मिस्त्री ऐसे अनेक कामों की ट्रेनिक दी जाएगी ताकि एक पूरा इकोसिस्टिम वही डेबलप हो इन सारे प्रयासों के बीच कुछ दुर्गम इलाकों में कुछ सुदूर पाहडिक शेत्रों में मौसम और भोगोलिक स्तिजी की बज़े से वहाँ पानी नीचे से उपर ले जाना पड़ता है मुश्किल काम होता है उसके लिए भी वहाँ की आवश्क्ता के अनुसार हमें काम करना होगा उन जगह को हम छोड़ नहीं सकते ऐसे स्थानों के लिए वेहिकल की व्यवस्थाओं को हमने विक्सित करना होगा वहाँ भी ये सुनिशित किया जाएगा कि उन गाउं के लोगों को शुद्ध पानी मिले साथ यो जल जीवन मिशन के दोरान एक और नई चीज़ की जा रही है इस योजना की मॉनिटरिंग के लिए स्पेस टेक्नलोजी हम जो सेटलाइट छोड़ते न कुछ लोगों को लगता है कि इस चीज़ के लिए है तो मेरे गाउं के किसान का भी भला कर सकता है पानी के सारे स्रोत की जानकारिया हम स्पेस टेकनलोजी के माढँ़िए मसे ले सकते हैं हम अर्टिफिशल इंटेलिजन का उपयोग करके कर सकते हैं हम इन-सानी टेकनलोजी का उप्योग कर गई इवन हर गाउं का हम पानी कहां से कहां की तरब जाता है और मंत्र बनाए हर घर का पानी गाउं में रहे हर गाउं का पानी गाउं में रहे और पानी के जितने भी बहाव हो गाउं के वो हम satellite से उसकी फोटोग्राफी कर सकते हैं 3D फोटोग्राफी कर सकते हैं उसकी एक pen dryu हर गाउं में रख सकते हैं और गाउं वाले तै कर सकते हैं कि इतने इतनी जिगा से पानी बहता है गाउं का तो वहाँ पर उसको रोक लिया जाए अगर 7 दिन पर भी पानी रोक लिया 10 दिन भी पानी रोक लिया वो पानी नीचे जाएगा धीरे धीरे वेटर टेबल आपणाना शुरू हो जाएगे उसी एक प्रक्रिया से पानी शुद्ध होना शुरू हो जाएगा पानी की बहुत बढ़ी ताकत होती आरोग्य को भी आरोग्य को भी अगर कोई एक गारंटी देने वाली आउसद है तो पानी है शुद्ध पानी आपके अंदर इतना रिजिस्टन्स पाउर बढ़ा देता है आप कल्पना नहीं कर सकते है जब साबरमती नदी आप मैंसे जो लोग 15 साल पहले गए होंगे साबरमत नदी पर निबन लिखो तो वो क्या लिखेंगे वो यही लिखते थे कि नदी में बालू का धेर होता है नदी में क्रिकेट खेला जाता है नदी में सरकस आता है तो उसका टैंट लगता है क्योंकि उन्होंने वही देखा था नदी में पानी होता था वो बच्चों ने साबरमती नदी पर उनको असर होते बीच को मनाए उपर क्यों रखा है लेकिन जब नर्वदा का पानी और साबरमती के पानी को इखटा किया जो रिवलुशन हुआ उसके जब सर्वे किये नर्वदा का पानी साबरमती में आने के कारण आहमदाबाद शहर के कई इलाकों में वाटर टेबल उपर आया जिस सोसाइटी का बिजली का पानी का बील ड़ाई हजार रुपया आता था वो ड़ाई सोर रुपया हो गया क्योंकि पानी उपर आया आयम्दाबाद मुल्सिपल कॉर्परिशन का पंद्रा करोड रुपया पानी का बिल कम हो गया क्योंकि पानी उपर आ गया आयम्दाबाद की अस्पतालों में अगस सितंबर अक्तूबर में जगा नहीं रहती थी शुद्ध पानी पिलने के बाद कोई एपडेमिक की खबर नहीं आई इतनी टांकत होती है शुद्ध पानी में हर गाउं में पानी का कितना भंदारन हो रहा है कितना हर्च हो रहा है पानी की स्थिती की बारे में सारी जानकारी पर लगातार monitoring की वबस्ता होगी technology का उपयोग करके होगी सात्यों, जलजिवन मीशन में सरकार ने ये भी प्रावधान किया है कि आपके गाउं में योजना पुरी होने पर सरकार पानी समित्री के खाते में सीधे पैसे बेजेगी कोई बीच में कोई नहीं ताकि पानी से जुड़ी विवस्ताओं को देख रहे और सिंचालन गाउं के लोग ही करे मेरा एक और आगरह है कि हर गाउं के लोग पानी एक्षन प्रान बनाए पानी फंड बनाए आपके गाउं में पानी से जुड़ी योजनाओं में अनेकी योजनाओं के तहट पैसा आता है इन सब को मिला करके उसका सही उपयोग करना चाहिए विधायक और सांसत की नीदी से आता है केंदर और राजिकी योजनाओं से आता है हमें ये विवस्ता बनानी होगी कि सारा पैसा एक ही जग और एक ही तरीके से खर्च हो इससे टुकड़ टुकड़ में थोड़ा थोड़ा पैसा लगाने के बजाएं जाना पैसा एक साथ लगेगा तो परणाम भी सामने आएगा साथ क्यों मैं आज इस अवसर पर दुनिया भर में बसे भारतियों से भी आगरा करूँगा कि वो इस पावन अभियान में अपना योगदान दे जिस गाउं से वो विदेशों में गए हैं उस गाउं में पानी को प्रात्विक्ता दे क्योंकि विदेश में बसा हुआ हर भारतिय कहता है कि मैं मेरे देश के लिए क्या करूँ तो मैं उनकों एक काम तो पहले कहता था कि आप अपने परिचीत नौन इंडियर ऐसे पांच लोगों को भारत देखने के लिए भेजिए आज मैं उनको एक और काम कहता हूँ आप अपने गाउं में पानी से जुड़े काम में जो भी योगदान दे सकते हैं जुरूर दे अगर पानी और प्रवास इन दोनों के लिए भी देश में हमारे लोग लग जाएं आप देखिए कितना बड़ा परिवर्तन आता है मैं आज इस मन से गाउं में रहने वाले हमारे भाईयों बहनों को भी अपील करता हूँ कि वो पानी के समरक्षन के लिए पानी के वित्रण की विवसता को सहमालने के लिए पानी की रिसाइकलिंग के लिए आगय आए और जहां पर ज़रुष है किसानों से मेरा आगरہ है आप फसल में परिवर्तन कीजिए कम पानी वाली फसलों की तरफ आपको जाना होगा मैं आगरा करूँगा कि आप आगे आईए भाईयो भेनो आप अपना समय दें अपना स्रम दें आप एक कदम चलेंगे तो सरकार नव कदम चलेंगी मैं आपको बादा करता हूँ आईए एक जूठ होकर कदम से कदम मिलाते हुए देश के सामान्य जन को बहुत ही महत्वपून है एक बार फिर अटल जल योजना के लिए जल जिवन मिशन के लिए पूरे देश को बहुत-बहुत सुबकामना है और अटल तनल हमारे एक नए छेतर के विकास की नई नए द्वार खोल रहा है उसके लिए पिशेश करके लेह लदा करगिल के भाईयों को हिमाचल के भाईयों को और देश भर के प्रकूरती प्रेमी यात्रियों को मैं बहुत-बहुत सुबकामना है देते हुए अटल तनल का भी नाम करन करते हुए गर्मानुभव करता हूँ फिर एक बार आप सब का बहुत-बहुत दन्वाद